नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है आपके अपने YouTube channel full preparation adda में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम Railway Group-D 2018 में आए हुए दोस्तों जीके जैसे क्वेश्चन करने वाले हैं। दोस्तों इसका अगला भाग है, अगर इससे पहले के पार्ट्स आपने नहीं देखे हैं तो चैनल के प्लेस में जाओ, चेक कर लें, वहाँ आपको मिल जाएंगे। क्योंकि दोस्तों हर एक क्वेश्चन, हर एक वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये आपके रेलवे के एग्जाम के साथ साथ आपके और भी एग्जाम जिसमें जीके जो क्वेश्चन आते हैं उसमें आपकी हेल्प जरूर करने वाले हैं। दोस्तों आपको मैं एक होमवर्क क्वेश्चन देता हूँ। तो दोस्तों मेरे प्रीवियस जो वीडियो थी उसमें आपका होमवर्क क्वेश्चन था कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की स्थापना कब की गई थी। तो दोस्तों उसका सही आंसर है 1875। ठीक है दोस्तों, आज का आपका होमवर्क क्वेश्चन है यानी कि आईक्यू क्वेश्चन है कि परमाणु के भीतर न्यूट्रॉन द्वारा प्रोटॉन पर आरोपित बल कहलाता है। आपके ऑप्शन है ए ज्वारीय बल, ऑप्शन बी विद्युत स्थितिक बल और सी है दोस्तों गुरुत्वाकर्षण और डी है नाभिकीय बल। दोस्तों चलिए चलते हैं वीडियो की ओर। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक निवेदन करता हूं कि दोस्तों एक बार पूरा वीडियो जरूर देख लें। चैनल आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर ले, लेकिन एक बार आप पूरा वीडियो जरूर देख ले और अगर चैनल अच्छा लगे तो सब्सक्राइब भी कर ले और वीडियो भी लाइक कर ले, अपने दोस्तों में शेयर कर दे दोस्तों, क्योंकि उनको भी एजुकेशनल वीडियो मिलती रहे जो उनके एग्जाम प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है। अगर आप पूरा वीडियो देखेंगे आपको भी समझ में आ जाएगा। दोस्तों इसका पहला क्वेश्चन है, अलग अलग प्रतिध्वनियों को सुनने के लिए ध्वनि स्रोत से अवरोध की न्यूनतम दूरी कितनी होनी चाहिए। दोस्तों इसमें खाली स्थान आपको भरना है। आपके ऑप्शन से ए 34.4 मीटर, बी है 17.2 मीटर, सी है 344 मीटर और दोस्तों डी है 172 मीटर। दोस्तों अगर आपको टाइम कम लगता है तो वीडियो रोक लें, फिर आपने आंसर दे, और मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग साथ साथ ही आंसर दें, क्योंकि आपके मन में जो to the point right time जो आंसर आते हैं वो दें। दोस्तों इसका जो सही आंसर है आपका कि हमारी जो न्यूनतम दूरी होनी चाहिए दोस्तों कितनी होनी चाहिए, तो दोस्तों ये है वो दूरी है ऑप्शन नंबर बी यानी कि 17.2 मीटर। दोस्तों आप लोग जानते हैं प्रतिध्वनि क्या होती है। दोस्तों जो अवरोध होने के, अवरोध उत्पन्न होने के बाद ध्वनि के स्रोत में अवरोध उत्पन्न होने का जो वापस टकरा के आती है दोस्तों, यानी कि जो किसी दृढ़ दीवार, पहाड़, गहरे कुएं आदि टकराने के बाद जो सुनाई देती है उसे हम प्रतिध्वनि कहते हैं। और दोस्तों ये अच्छी तरह सुनने के लिए कम से कम हमारे और प्रतिध्वनि जो स्रोत है जिसको उत्पन्न कर रहा है उसके बीच में 17.2 मीटर की दूरी होनी चाहिए, ध्यान रखेंगे। अगला है बाण सागर बांध किस राज्य में स्थित है। आपके ऑप्शन है A Andhra Pradesh, option B Madhya Pradesh, option C Gujarat और दोस्तों डी है आपका महाराष्ट्र। दोस्तों इसका जो सही आंसर है वो आपका है ऑप्शन बी यानी कि मध्य प्रदेश। दोस्तों जो बाण सागर बांध है ये मध्य प्रदेश में स्थित है और ये जो बाण सागर बांध जो है दोस्तों वो सोन नदी पे बना हुआ है। किस पे दोस्तों? सोन नदी पे। और दोस्तों जो सोन नदी पे बनने से कारण इसकी जो लाभ होने वाले लाभान्वित राज्य हैं दोस्तों वो आपका मध्य प्रदेश, बिहार और उत्तर प्रदेश लाभान्वित हो रहा है इस प्रोजेक्ट से, इस बांध से। अगला क्वेश्चन दोस्तों, 18 जनवरी 2018 को किसे उत्तर प्रदेश राज्य चुनाव आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है? आपके ऑप्शन है A T Venkatesh, option B है एस के अग्रवाल और डी है मनोज कुमार, डी है वेद प्रकाश वर्मा। दोस्तों इसका सही आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सी यानी कि मनोज कुमार। और दोस्तों ये अभी भी, अभी वर्तमान में भी यही उत्तर प्रदेश चुनाव आयोग के अध्यक्ष हैं। अगला दोस्तों, बोस्टन की चाय पार्टी किस वर्ष में हुई थी? दोस्तों बोस्टन की चाय पार्टी थी आपके ऑप्शन से ए सत्रह सौ छिहत्तर, ऑप्शन बी सत्रह सौ चौहत्तर, सी है सत्रह सौ पिछहत्तर और डी है सत्रह सौ तिहत्तर। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है ये आपका ऑप्शन नंबर डी यानी कि सत्रह सौ तिहत्तर। दोस्तों जो बोस्टन की जो चाय पार्टी थी वो अमेरिका स्वतंत्रता संग्राम का तत्कालीन कारण ये साबित हुई थी, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे सभी लोग एकत्रित हुए थे और उन्होंने अपनी विचार को और अपने जो प्लानिंग थी उसको आगे बढ़ाने के लिए सबने डिस्कस किया। और बोस्टन की चाय पार्टी दोस्तों 16 दिसंबर सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी को हुई थी। इसको नेतृत्व जो किया था दोस्तों सैमुअल एडम्स ने किया था, ठीक है। और अमेरिका स्वतंत्रता संग्राम दोस्तों सत्रह सौ छिहत्तर से सत्रह सौ तिरासी के बीच में चला था, सत्रह सौ छिहत्तर से सत्रह सौ तिरासी के बीच में। और दोस्तों 4 जुलाई को स्वतंत्रता संग्राम ये स्टार्ट हुआ था और उसी दिन को ये लोग स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाते हैं अमेरिका में। तो ये भी आपसे ऑप्शन होगी, 4 जुलाई को अमेरिका में स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है, जिसे हमारा 15 अगस्त। अगला दोस्तों, एशियाई खेल जिनको एशियाड भी कहा जाता है, एक बहु खेल योजना है, आयोजन है जो पूरे एशिया के एथलीटों के बीच प्रत्येक वर्षों में होता है। कितने वर्षों में होता है दोस्तों? प्रत्येक कितने वर्षों के अंतराल में होता है? आपके ऑप्शन है ए 5 वर्ष, ऑप्शन बी 2 वर्ष, ऑप्शन सी चार, तीन, चार वर्ष और दोस्तों डी है आपका 3 वर्ष। दोस्तों इसका सही आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सी यानी कि 4 वर्ष। दोस्तों एशियाई खेल जो होता है वह प्रत्येक 4 वर्ष पर इसका आयोजन होता है और दोस्तों इसमें बहुउद्देशीय खेल होते हैं, ब-, बहुत सारे खेल इसमें आयोजित किए जाते हैं। और ये याद रखेंगे प्रथम एशियाई जो खेल प्रारंभ हुआ था वो 4 आपका मार्च उन्नीस सौ इक्यावन को हुआ था। और ये कहाँ हुआ था दोस्तों? तो ये हुआ था दिल्ली में। दोस्तों आप क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़ेंगे क्योंकि आए हुए क्वेश्चन है, इनके आने की बहुत ज़्यादा संभावनाएं बढ़ती हैं। अगर आपने कोई भी सेट को भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस बनाए होंगे या किसी भी एग्जाम कोचिंग से आप पढ़ रहे होंगे दोस्तों, तो ये सारे क्वेश्चन आपको सेट में प्रीवियस ईयर में मिलते होंगे दोस्तों। तो मैं आपसे ये उम्मीद करता हूँ कि आप अगर आप कोचिंग भी पढ़ रहे हैं तो हमारे वीडियो को देखिए, क्योंकि आपकी प्रिपरेशन को और ज़्यादा मजबूत बनाने के लिए दोस्तों बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। और अपने जितने भी दोस्तों में दोस्तों जरूर शेयर करा करें क्योंकि सबको ये मिलता रहे। अगला दोस्तों, निम्न में से कौन सा उत्तक कोशिका विभाजन में सक्षम है? आपके ऑप्शन है दृढ़ उत्तक, ऑप्शन बी है स्थूल कोण और दोस्तों उत्तक, और सी है मृत मृतुदक उत्तर और डी है विभोजक। दोस्तों इसका जो सही आंसर है आपका वो है आपका ऑप्शन नंबर डी यानी कि दोस्तों विभोचक।
दोस्तों ये विभाजित हो जाता है, ये विभज्योतक उत्तक कोशिका विभाजन में सक्षम है और उत्तकों का अध्ययन दोस्तों हिस्टोलॉजी में किया जाता है, यानी इसके अध्ययन को हिस्टोलॉजी कहते हैं। अगला दोस्तों, निम्न में से कौन सा प्रोपेन में कार्यात्मक समूह है? आपके ऑप्शंस हैं अल्कोहल, ऑप्शन बी है कीटोन, सी है दोस्तों कार्बोक्लिस, कार्बोक्सिलिक एसिड और डी है दोस्तों एलिहाइड्रेट। दोस्तों इसका जो सही उत्तर है आपका, इसका उत्तर है दोस्तों आपका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर बी यानी कि कीटोन। दोस्तों कीटोन प्रोपेन में कार्यात्मक समूह है और दोस्तों कीटोन कार्बनिक यौगिक है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मरुस्थलीय पौधे में उपचर्म जिसे हम एपिडर्मिस पर एक मोटी कोमल बाहरी परत होती है जिसे क्या कहते हैं, जिसे कहते हैं क्या कहते हैं दोस्तों? आपके ऑप्शन है लिग्नन, सी बी है सेलुलोज, सी है कटिन और दोस्तों डी है वसा। दोस्तों इसका जो सही आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी यानी कि उसे कर्टिन के रूप में जानते हैं। और दोस्तों दृढ़ उत्तक जो होता है वो जीव द्रव नहीं होता है, इसमें दोस्तों भित्ति लिग्नन के जमाव के कारण मोटी हो जाती है। और दोस्तों मृदतलक की कोशिकाएं भित्ति पतली और सेलुलोज की बनी होती है, ध्यान रखेंगे आप। अगला तो जीवाश्म ईंधन जलने पर मुक्त कार्बन, नाइट्रोजन और सल्फर के ऑक्साइड कहलाते हैं। आपके ऑप्शन है ए अम्लीय ऑक्साइड, ऑप्शन बी है उभयधर्मी ऑक्साइड, सी है मूल ऑक्साइड और डी है निष्क्रिय ऑक्साइड। दोस्तों इसका जो सही आंसर है आपका वो है ऑप्शन नंबर ए यानी कि उसे हम अम्लीय ऑक्साइड कहते हैं। और दोस्तों जीवाश्म ईंधन जो होता है तो परतदार चट्टानों से प्राप्त होता है, ठीक है, और इन ईंधनों में ऊर्जा का भरपूर का जो स्रोत होता है दोस्तों वो कार्बन के यौगिक रहते हैं, जिसमें विद्यमान रहते हैं कार्बन के यौगिक। और दोस्तों कुछ उदाहरण है कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस आदि जीवाश्म ईंधन के प्रमुख उदाहरण है। ठीक है, अगला दोस्तों गैल्वेनोमीटर प्रयुक्त किया जाता है। आपके ऑप्शन है ए प्रकाश की दिशा ज्ञात करने में, ऑप्शन बी है विद्युत धारा की दिशा ज्ञात करने में, सी है ध्वनि की दिशा ज्ञात करने में और डी है चुंबकीय प्रेरण की दिशा ज्ञात करने में। दोस्तों इसका जो सही आंसर है वो है आपका जो गैल्वेनोमीटर होता है दोस्तों वो विद्युत धारा की दिशा ज्ञात करने में यूज किया जाता है। दोस्तों कुछ और महत्वपूर्ण उपकरण है जैसे कि आपका सेक्टेंस क्या होता है दोस्तों, ऊंचाई मापने में यूज किया जाता है। पायरोमीटर क्या होता है दोस्तों, दूर की वस्तु की ताप ज्ञात करने के लिए किया जाता है। गैल्वेनोमीटर दोस्तों वो करते हैं तेल की उपस्थिति में जो ग्रेविनोमीटर होता है उसके लिए करते हैं। मैनोमीटर गैस के दाब, इस तरीके दोस्तों हम उसको भी यूज़ करेंगे।
उपकरण और उससे क्या कार्य किए जाते हैं। अगला दोस्तों, लंदन के लॉर्ड्स की पहली महिला सीईओ कौन थी? आपके ऑप्शन है डियाना एम मुलिन, बी है अन्ना मेनिन, सी, सी है बेथी मोनी और दोस्तों डी है इंगा बेल। दोस्तों इसका जो सही आंसर है आपका वो है ऑप्शन नंबर डी यानी कि इंगा बेल। अगला तो दो अस्थियों को दो अस्थियां एक दूसरे से किसी अन्य संयोजित ऊतक द्वारा जुड़ी हो सकती है, जिसे क्या कहते हैं, कहा जाता है, क्या कहा जाता है? आपके ऑप्शन है स्नायु, ऑप्शन बी है उपास्थित, ऑप्शन सी है आधात्री और डी है दोस्तों पेशी। दोस्तों इसका जो सही आंसर आपका वो है आपका ऑप्शन नंबर ए यानी कि स्नायु। दोस्तों मांसपेशियों एवं अस्थियों को जोड़ को आप समझ गए, दो अस्थि जुड़ती हैं दोस्तों वो तो स्नायु से ज़्यादा जुड़ती है और मांसपेशी एवं अस्थि को जोड़ को टेंडन कहते हैं। दोस्तों अस्थियों में अस्थि के जोड़ को लिगामेंट्स कहते हैं, ठीक है। और संयोजक ऊतक विभिन्न अंगों और ऊतकों को समृद्ध करता है तथा इन्हें कुछ सहारा भी देता है, ठीक है। दोस्तों हम कुछ क्वेश्चन का एक्स्ट्रा भी करना चाहेंगे दोस्तों, जिससे आप लोगों को कुछ अगर क्वेश्चंस को थोड़ा मॉडिफाई करके भी ले आए, कुछ और ऑप्शन बदल दे, तो दोस्तों अगर आप ध्यान रखेंगे, बातों को सुनेंगे तो आपको समझ में आएगा कि आपके एक में दो तीन क्वेश्चंस भी हम कवर करने की कोशिश कर रहे हैं। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, परमाणु संख्या सत्तावन वाला तत्व संबंधित होता है। आपके ऑप्शंस है ए डी ब्लॉक से, ऑप्शन बी है एफ ब्लॉक से, ऑप्शन सी है पी ब्लॉक से और दोस्तों जो डी है वो एस ब्लॉक से। दोस्तों इसका जो सही आंसर है आपका वो है ऑप्शन नंबर ए यानी कि डी ब्लॉक से। दोस्तों परमाणु के जो सत्तावन वाला जो तत्व है डी ब्लॉक संबंधित है और कक्षा या सेल के कई उपकक्षाएं या सब सेल्स भी कहते हैं, ठीक है दोस्तों। इन सब सेलों में एस, पी, डी एवं एफ द्वारा सूचित किया जाता है। जिस तरह प्रत्येक कक्षा में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या निश्चित होती है, उसी प्रकार प्रत्येक उपकक्षा में भी इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या निश्चित होती है। अगला दोस्तों, पुलिचिंता जल विद्युत परियोजना किस नदी पर बनाई गई है? आपके ऑप्शन है पेनना, ऑप्शन बी है कावेरी, सी है गोदावरी और डी है दोस्तों कृष्णा। दोस्तों इसका जो सही आंसर है कि पुलिचिंतला जो जल परियोजना है वो आपकी कृष्णा नदी पर बनाई गई है। दोस्तों ये 1902 ईस्वी में शुरुआत हुई है इसकी, बनी है ये। और दोस्तों हमारे यहाँ कुछ और जो विद्युत बनाने के लिए योजनाएं हैं वो दोस्तों एक हमारा है ये ntpc, जिसे हम दोस्तों नेशनल हाई दोस्तों जिसे हम नेशनल हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर कॉरपोरेशन के नाम से जानते हैं। और दोस्तों एक है हमारा ntpc. दोस्तों ये रेलवे ntpc नहीं है, ये नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन, ठीक है। इसकी स्थापना हुई थी दोस्तों 1975 में और इसकी हुई थी दोस्तों दोनों 1975 में स्थापित किए गए हैं, ठीक है। अगला दोस्तों, इथेनॉल को ईंधन में परिवर्तित करने के लिए डिहाइड्रेटिंग एजेंट के रूप में यूज किया जाता है। किसे किया जाता है दोस्तों? आपके ऑप्शन है ए निकिल, ऑप्शन बी है सूर्य का प्रकाश, सी है सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल और डी है दोस्तों ताप। दोस्तों इसका जो सही आंसर है आपका वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल। दोस्तों जो सल्फ्यूरिक अम्ल का उपयोग पेट्रोलियम के शोधन में, कई प्रकार के विस्फोटक बनाने में, रंग और औषधियाँ बनाने में, संचायक बैटरी आदि बनाने में किया जाता है। अगले दोस्तों, दिव्यांगों के लिए कौन सी राज्य सरकार विश्व का पहला IT परिसर स्थापित करेगी? आपके ऑप्शन है A Paschim Bengal, option B Andhra Pradesh, C Haryana और डी है दोस्तों तेलंगाना। दोस्तों इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर डी यानी कि तेलंगाना। दोस्तों आप मेरे क्वेश्चंस को अगर जिन्होंने पढ़ा होगा वो सेट के तौर पे ले, और जिन्होंने पढ़ा अभी नहीं होगा, जिनको क्वेश्चन नहीं, नहीं लग रहे हैं दोस्तों, वो उसको नॉलेज के और अपने स्टडी के पर्पज से भी लें, क्योंकि तो दोनों मायने में आपकी ही हेल्प होने वाली है। अगले दोस्तों, ऑडोमीटर का उपयोग क्या मापने में किया जाता है? आपके ऑप्शन से दूरी, ऑप्शन बी दिशा, ऑप्शन सी गति और डी है दोस्तों गंध। दोस्तों ऑडोमीटर जो हम यूज़ करते हैं वो हम दूरी मापने करते हैं दोस्तों। पहिए वाली गाड़ी द्वारा चली दूरी नापने का जो यंत्र है वो ऑडोमीटर द्वारा हम करते हैं उस कार्य को पूरा। अगला जो गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ पर स्थित है? आपके ऑप्शन है A Mumbai, option B Chennai, C New Delhi और डी है दोस्तों जयपुर। दोस्तों अधिकतर लोगों को इसका आंसर पता होगा कि जो गेटवे ऑफ इंडिया है वो मुंबई में है। और दोस्तों जॉन लेस की स्थापना 1911 ईस्वी में हुई थी। और दोस्तों ये जो स्थापना की गई थी वो गेटवे ऑफ इंडिया की जो स्थापना थी वो जॉर्ज पंचम जो थे इंग्लैंड से आ रहे थे, भारत आ रहे थे, उनके स्वागत में बनाया गया था। दोस्तों गेटवे ऑफ इंडिया जो है वो अरब सागर के तट पर अवस्थित है। अगले तो भारत के संविधान की मसौदा समिति के अध्यक्ष कौन थे? आपके ऑप्शन से A doctor Rajendra Prasad, B Sardar Vallabh Bhai Patel, C Jawaharlal Nehru और दोस्तों डी है डॉक्टर बी आर अंबेडकर। दोस्तों इसका जो सही आंसर है आपका कि मसौदा समिति के अध्यक्ष कौन थे, दोस्तों इसका सही आंसर है आपका डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, ठीक है। और दोस्तों प्रारूप समिति का जो गठन हुआ था वो 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हुआ था। और जो दोस्तों जो प्रारूप समिति में 7 सदस्य थे और संविधान सभा के सलाहकार जो थे दोस्तों वो बी एन राव थे। दोस्तों सुनेंगे भी क्वेश्चंस में कभी मसौदा कभी आपको सलाहकार भी पूछ सकता है, तो ध्यान रखेंगे वो थे आपके बी एन राव। अगला है दोस्तों आज का बीसवां अंतिम क्वेश्चन है, 35, 53 और 85 की परमाणु संख्या के तत्व क्या होते हैं, क्या कहलाते हैं? आपके ऑप्शन है हैलोजन, ऑप्शन बी एकलाइन, ऑप्शन सी है निष्क्रिय गैस और डी है दोस्तों हेलाइट्स। दोस्तों इसका सही आंसर है आपका कि ये होते हैं आपके ऑप्शन नंबर ए यानी कि हेलोजन वर्ग के होते हैं। ठीक है, और दोस्तों फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन और एसिटीन, एसिटिटीन को जो सम्मिलित है इसको हेलोजन वर्ग में रखा गया है। ठीक है, और हेलोजन सदस्य की आवर्त सारणी में सत्रह में रखा गया है। और ब्रोमीन की जो परमाणु जो संख्या है वो पैंतीस है। ठीक है दोस्तों, आप लोग जरूर बताएं कि आपके बीस में से कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। दोस्तों वीडियो में कुछ वैल्यूएबल कमेंट सजेशन जो भी हो दोस्तों जरूर ड्रॉप किया करें, जरूर बताया करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।